हेलो गाइस, मेरा नाम है जतिन अग्रवाल। आप जुड़ चुके हैं the bull of Dalal Street channel के साथ। आज हम डिस्कस करने वाले हैं दीपक नाइट्रेट के जो क्वार्टर थ्री के नंबर्स थे, जो उनकी प्रेजेंटेशन थी, उसके अंदर हमसे क्या क्या पता चला है। एंड में एक बार टेक्निकल्स पे देख लेंगे कि चार्ट का कोई बेटर एडिशन का जोन आ रहा है, नहीं आ रहा है, या किस तरीके से चार्ट हमें शो कर रहा है, क्या चल रहा है। मार्केट कैप हम देख सकते हैं, स्टॉक का पीएम देख सकते हैं। सबसे फनी चीज़ क्या है कि लोग ना पी रेशियोज को बहुत मिसजज करते हैं, तो मैं आप लोगों को एक चीज़ कहना चाहूँगा, दीपक नाइट्रेट का पी रेशियो बहुत स्काई रॉकेट कर गया था बीच में, and it was only due to the fact क्योंकि दीपक फिनोलिक्स आने वाला था और सबको पता था रेवेन्यू पोटेंशियल कितनी ज़्यादा होगी। पी रेशियो ने अपने आप को नॉर्मलाइज किया एंड uh, मतलब मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं लग रही है जो पी रेशियोज पे लोग इतना दिमाग लगाते हैं। You need to know why the P ratios costly and you need to know why it's cheap. अगर आप वो थीसिस डिकोड कर लेते हो तो कोई बात ही नहीं है। अगेन दीपक नाइट्रेट के अंदर हम एक चीज़ ज़रूर समझ लें कि कंपनी में ग्रोथ ग्रोथ बहुत अच्छी आ रही है, स्पेशली अब से दीपक फिनोलिक्स जो उनका फिनॉल का प्लांट है वो चालू हुआ है, फिनोलिक्स की कंपनी चालू हुई है। इंडिया के अंदर जो फिनॉल की डिमांड थी, ऐसा लग रहा है दीपक नाइट्रेट खुद से ही फुलफिल करता जा रहा है उसे। ऑब्वियसली ये एक और सब्सिडरी खड़ी कर रहे हैं, बट उसके अंदर अभी कोई प्रोडक्ट्स इन्होंने डिस्क्लोज नहीं कर रहे हैं, तो जब वो डिस्क्लोज करेंगे तब उसके बारे में बात करेंगे। एक बार चलते हैं एंड नंबर्स हम देख लेते हैं किस हिसाब से ग्रो करें हैं। तो रेवेन्यू वगैरह हम देख सकते हैं। अब देखो कंसोलिडेटेड में आपका रेवेन्यू दीपक फिनोलिक्स का भी आता है, तो हम समझ सकते हैं कि जो फिनॉल का इनका प्लांट है कितना ज़्यादा रेवेन्यू कंट्रीब्यूट कर रहा है, कितना ही ज़्यादा, मतलब मैं आप लोगों को बता नहीं सकता। ऐसा लग रहा है पहले जो चीज़ लेट से ये कंपनी थी पहले हमारे पास, और अब आप देखो ऐसा लग रहा है कि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन तो दीपक फिनोलिक्स का ही होता जा रहा है कहीं ना कहीं। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया, चाहे you know इसका ईपीएस वगैरह हो गया, सब कुछ बहुत अच्छे से बढ़ता रहा है, बहुत अच्छी ग्रोथ आ रही है। ट्वेंटी प्लस परसेंट से कंपनी ग्रो कर रही है, इवन दो कुछ कुछ जो इसके सेगमेंट्स हैं उन्होंने हिट लिया है, जैसे कि बेसिक केमिकल्स का सेगमेंट हो गया या आपका परफॉर्मेंस केमिकल का सेगमेंट हो गया, उन दोनों ने हिट लिया। परफॉर्मेंस केमिकल में बता रहे थे कि लास्ट ईयर जैसे मार्जिन वगैरह बहुत अच्छे थे, प्राइसिंग बहुत अच्छी चल रही थी, तो वो अनसस्टेनेबल थे एंड वो कहीं ना कहीं करेक्ट होने थे, और वो करेक्शन की वजह से हम देख सकते हैं कि कंपनी के अंदर जो वो पर्टिकुलर सेगमेंट है उसने हिट लिया है। बट finance स्पेशलिटी का सेगमेंट ठीक कर रहा है, या आपका दीपक फिनोलिक्स हो गया, वो तो बहुत ही शानदार तरीके से रन हो रही है company, and may be future में हो सकता है स्पिन ऑफ भी कर दें उस कंपनी को, बट I mean वो नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा। बहुत ढंग से इन्होंने अपने अंदर उस कंपनी को फॉर्म करके बहुत ही बढ़िया तरीके से उसको पिकअप करके और काम करना शुरू किया। मैं इनकी कॉन कॉल सुन रहा था, उसके अंदर किसी ने पूछा भी कि आपके पास ऐसा क्या है जो बाकी फिनॉल प्लेयर्स के पास नहीं है, तो कहते हैं कि हम ये बताते हैं कि हमारे पास क्या नहीं है। हमारे पास उतना पैसा नहीं था, हमारे पास उतना लैंड एक्वायर करने के लिए जगह नहीं थी, समझ नहीं आ रहा था हमें, हमारे पास उतने रिसोर्सेज नहीं थे कि हम उस टाइप का प्लांट लगाते जिस टाइप के प्लांट्स आपको बाहर दिखते हैं। बट उस चक्कर में हमने इतने एफिशिएंट प्लांट अपने बनाए हैं कि One of the best plant है वो फिनॉल का पूरे वर्ल्ड में, एंड बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है, बहुत ज़्यादा उसके अंदर जो ना जो कार्बन न्यूट्रल हम कह सकते हैं उस प्लांट को एक तरीके से वैसा है, और एमिशंस वगैरह बहुत ज़्यादा कम है, डिस्चार्ज नहीं है वेस्ट का ज़्यादा। तो उस बेसिस पे कहीं ना कहीं प्लांट इनका बहुत अच्छा बन गया। वो जो चैलेंजेस थे उसके वजह से प्लांट बहुत अच्छा बन गया और कंपनी का जो एक पूरा स्ट्रक्चर था वो बहुत अच्छा हो गया वहाँ पे, और आज हम उस रेवेन्यू का, उस प्रॉफिट का फ़ायदा यहाँ पे देख रहे हैं कहीं ना कहीं कंपनी के अंदर। सेगमेंट की परफॉर्मेंस देख लेते हैं guys. Quarter on quarter basis पे इन्होंने यहाँ पे बता रखा है, यानी कि सिक्वेंशियल बेसिस के ऊपर इन्होंने यहाँ पे बता रखा है। तो बेसिक केमिकल्स के अंदर हम देख सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो ग्रोथ है, finance स्पेशलिटी केमिकल्स के अंदर फ्लैट आया क्वार्टर ऑन क्वार्टर, और जो परफॉर्मेंस प्रोडक्ट का सेगमेंट है उसके अंदर भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर हम देख सकते हैं कि ग्रोथ है। तो ये ईयर ऑन ईयर में ही सारा डिक्लाइन था। दीपक फिनोलिक्स तो भाई साहब अलग ही चल रहा है, ऐसा लगता है कि अलग ही पेस पे चल रही है कंपनी। इनफैक्ट इसके अंदर आप देख सकते हो कि जो कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है 115% का कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है, बहुत ही बहुत ही बड़ी बात है, यानी कि फुल थ्रॉटल पे चल रहा है अभी दीपक का पूरा ही business, and which is a very very positive thing. उसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। बहुत लोग कहते हैं कि जब ये ना फुल थ्रॉटल पे आ जाती है कंपनी, स्पेशली केमिकल कंपनी जो प्रोडक्शन के अंदर, तो फिर कहीं ना कहीं टॉप लगने वाले होते हैं, बट तभी आपको ना इंडस्ट्री नॉलेज या कंपनी की नॉलेज हेल्प करती है। फिनॉल के अंदर हम देख रहे हैं कि और कोई प्रोड्यूसर ही नहीं है इस लेवल का। May be I think Reliance कह रहा था घुसने की, बट रिलायंस ने कहा था कि हमारी जितनी प्रोडक्शन होगी अगर वो अलग से प्लांट भी लगाते हैं तो वो कंजम्पशन ही हो जाएगी हमारी सारी, क्योंकि इंटरनल कंजम्पशन के लिए उन्हें चाहिए। जब मैं विनती ऑर्गेनिक्स को और स्टडी कर रहा था, उनके क्वार्टर के नंबर्स देख रहा था, तो then I came across कि वो एक प्रोडक्ट और निकाल रहे हैं जिसमें उनको दीपक फिनोलिक्स का फिनॉल चाहिए। तो ऑब्वियसली और कंपनीज का लेंगे और सबके पास दो सप्लायर्स तो कम से कम होते हैं। बट येस, आप देख सकते हैं कि दीपक फिनोलिक्स जब से एग्जिस्टेंस में आई है तो बाकी कंपनीज का कितना फ़ायदा हो गया है। तो कहीं ना कहीं बाकी कंपनीज के प्रोडक्ट डेवलपमेंट वगैरह वो भी स्टार्ट हो गए हैं। अगेन नंबर्स आर गुड और वो कहीं ना कहीं हमें चार्ट पे भी दिखता है। हमने देखा है जो ऊपर की एक रेजिस्टेंस की लाइन बनी हुई थी वो कैंसिल आउट हो चुकी है। स्टॉक घूमता हुआ दिख रहा है, बिल्कुल टॉपिंग आउट का साइन होता है ये जो फॉर्मेशन है आपकी, green candle, doji, indecisive, red candle, typical typical behaviour stocks का। मुझे लगता है जो अपवर्ड स्लोपिंग लाइन हमें दिख रही है इसके ऊपर, इसके ऊपर आके सपोर्ट वपोर्ट ले लेगा। मुझे ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं लग रही है इस चार्ट के अंदर कि मैं आप लोगों से कहूँ कि आपको एग्जिट करना है, लंबे समय के लिए आपको निकलना है इसके अंदर से। अगर आपको ये लेट से कि 1170 1200 के लेवल्स पे कहीं मिलता है, it's going to be a very very good buy. और नीचे के लिए हम देख सकते हैं कि एक जो इसने छोटी सी रेजिस्टेंसी बनाई थी वो कैंसिल आउट हो चुकी है, तो इसको मैं अगर यहाँ से डिलीट भी कर दूँ तो इट वुडंट मैटर मच। और ऑब्वियसली मैं आपको ऑनेस्टली कह दूं तो हमारी बाइंग काफ़ी नीचे की है, जो आपको लाइंस दिख रही है नीचे एक ट्रायंगल फॉर्मेशन थी, इसके ऊपर आई थिंक मैंने शायद ब्लॉग भी लिखा था मेरी वेबसाइट के ऊपर, आप जाके पढ़ सकते हैं उसे।
तो अभी के लिए अगर आपको एडिशन करना है तो this zone might be really really good. इसने जब यहाँ साढ़े नौ सौ के अराउंड ब्रेकआउट दिया था तब भी बहुत अच्छे से you know निकला था, ये एक ज़रा सा छोटा सा टॉप मार के आ गया था और फिर इसने जब रीटेस्ट किया था तो ये ट्रेंड लाइन इसकी कंफर्म हो गई थी। बट येस, एक जो ऊपर रेजिस्टेंस की लाइन मेरी बनी हुई आ रही थी ना, that has been taken out, which is a very very bullish sign for any stock. हमने देखा था chart of the week segment के अंदर विनती ने भी ऊपर की रेजिस्टेंस काट दी थी, तो बहुत बुलिश साइन होता है एंड कहीं ना कहीं बहुत अच्छा साइन है। एस बी आई की भी हमने ऐसी बात करी थी कि उसने अपनी रेजिस्टेंस की लाइन काट दी थी। तो टेक्निकल यूज़ करने से बेसिकली होता है कि आपकी एंट्री एग्जिट बहुत बेटर हो जाती है। एंड काफ़ी लोग मुझे मिलते हैं जो सिर्फ फंडामेंटल्स पे भरोसा करते हैं, काफ़ी मिलते हैं जो सिर्फ टेक्निकल्स पे भरोसा करते हैं। आपके लिए जो चीज़ काम कर रही है आप उसको यूज़ करो, बिल्कुल मैं आप लोगों को कभी नहीं कहूँगा आप दूसरी चीज़ को देखो भी, और अगर आपके सिस्टम में फिट नहीं बैठता मत करो, बट आपको पता होना चाहिए कि वो दूसरी चीज़ जो है वहाँ पे वो किस तरीके से यूज़ करी जा सकती है, और अगर वो आपके सिस्टम में कहीं इंटीग्रेट हो जाए और आपको बेटर कर दे तो अच्छी बात है, उसमें कोई बुराई की बात तो है नहीं। तो technically good zone would be I would say 1170 1200, जिधर भी आके टकराता है, हो सकता है यहाँ ऐसे आके टकराए, हो सकता है यहीं से टकरा जाए, तो देखेंगे। बट ये ऊपर की लाइन आपको बड़ी क्लियर दिख रही होगी, आप खुद से ड्रॉ कर सकते हैं। एंड TradingView पे अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है अपनी प्रोफाइल का, आप जाके मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। चार्ट ऑफ द वीक वगैरह मैं वहाँ पे पब्लिश करता ही हूँ हमेशा। So guys, quarter three numbers for Deepak Nitrite have been really really good. I do not think इसके अंदर कोई भी दिक्कत है। और जो दहेज के अंदर इनका एक्सपेंशन वगैरह अब आना है नया, तो उसके लिए लैंड के ऊपर डेवलपमेंट वगैरह वो सारी चीज़ें कर दी हैं। एंड देखते हैं कि किस तरीके से फाइनली you know दीपक अपना बिजनेस और बढ़ाता है और किस तरीके से फॉरवर्ड इंटीग्रेट करता है प्रोडक्ट्स में या बैक इंटीग्रेशन दिखाता है, किस हिसाब से कौन से नए नए प्रोडक्ट लॉन्चेस होते हैं, बाकी इंडस्ट्री कैसे इवॉल्व होती है, तो सारी चीज़ें देखेंगे। चाइना वन पॉलिसी के तहत डेफिनेटली इन कंपनीज को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है एंड वो फ़ायदा कहीं ना कहीं कंटिन्यू होता हुआ दिख रहा है कोविड की वजह से, जो बेसिकली एक दिक्कत हो गई है पूरी दुनिया को चाइना से, वो कहीं ना कहीं you know बाकी कंट्रीज़ को बेनिफिट करने वाली है and India being at the forefront, क्योंकि लोकेशन वही है, ज्योग्राफी वही है, एम्प्लॉयज़ के जो लेबर की कॉस्ट होती है वो कम है, तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छा है एक पॉजिटिव सिनेरियो के अंदर इंडिया है। एंड uh, जो केमिकल कंपनीज है हमारी, definitely they are doing very well. मेरे को बोलने की ज़रूरत नहीं है, चार्ट आपसे बोल रहा है कि कंपनी किस तरीके से परफॉर्म कर रही है। बट येस सी, जब ये stocks खड़े हो जाते हैं ना तो आप में पेशेंस होना चाहिए कि उनको होल्ड किया जाए। जब ये तीन सौ रुपये पे खड़ा हो गया तो बहुत टाइम के लिए मैं कहूँगा यहाँ तक ये तीन सौ रुपये पे ही आ गया था अपने कोविड लोज जब इसने दिखाए थे, तो तब बस आप में पेशेंस होना चाहिए कि आप इन्हें होल्ड कर सकें। अदरवाइज बिजनेस में इनहेरेंटली कोई भी मुझे दिक्कत नहीं लग रही। सिक्लिकलिटी है बिजनेस के अंदर, डेफिनेटली है, बट सिक्लिकलिटी इस बिजनेस के अंदर थोड़ी कम है as compare to lot of chemical companies that are out there. और ये सब चीज़ें हम थोड़ी बाद में डिस्कस कर सकते हैं। अगर आप गोल्ड मेंबर हो तो आपके लिए एक वीडियो बहुत पहले मैंने बनाई थी, आई थिंक महीना दो महीना पहले, उसके अंदर भी अब डिस्कस बेसिक केमिकल्स और ये सिक्लिकल कौन से स्पेशलिटी क्या है, क्या नहीं है, क्या आपको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, सब कुछ हमने उसके अंदर बहुत डिटेल में गो थ्रू कर लिया था। बट जब हम फिलिप्स कार्बन ब्लैक का स्टॉक एनालिसिस करेंगे इस चैनल के ऊपर तो डेफिनेटली थोड़ा हम टच करेंगे उन पॉइंट्स के ऊपर, एंड आई थिंक आप लोग को और अच्छे से गाइडेंस मिल सकती है। Thank you so much watching this one. I will see you in the next one. Bye.